Sidharth Shukla की death पर जो लोग उन्हें जानते थे उनसे भी ये दुख बर्दाश्त नहीं हुआ और जो लोग नहीं जानते थे उनसे भी ये दुख सहा नहीं गया और उन्होंने भी सिद्धार्थ के लिए ट्वीट किया। जैसे कि अक्षय कुमार ने कहा कि मैं पर्सनली नहीं जानता, लेकिन जो कुछ भी हुआ है बहुत बड़ा टैलेंट हमने खोया है। इसी बीच जहां एक तरफ सभी लोगों ने सिद्धार्थ शुक्ला के जाने के बाद या उनके जाने पर शोक जताया, वहीं एक शख्स है जो सिद्धार्थ की लाइफ का हिस्सा रह चुकी है और उन्होंने सिद्धार्थ की death के बाद कुछ भी नहीं कहा। कहते हैं कि दुश्मन की भी अगर इस दर्दनाक तरीके से मौत हो जाए तो फिर दुश्मनी भुलाकर उस दुख को शेयर कर लेना चाहिए, लेकिन ये जिनकी मैं बात कर रही हूँ वो तो चुप रही। अब जब सिद्धार्थ शुक्ला के सारे लास्ट रिचुअल्स ख़त्म हो चुके हैं, आज उन्हें पंचतत्व में विलीन कर दिया गया है। पूरा एक दिन जो शोक चला इस दौरान ये चुप रही और अब बोली है। ये और कोई नहीं बल्कि एक्ट्रेस शिल्पा शिंदे है। शिल्पा शिंदे भाभी जी घर पे है फेम अंगूरी भाभी के रूप में इन्हें लोग जानते हैं। शिल्पा शिंदे ने खुद ने खुलासा किया था कि एक टाइम था जब वो सिद्धार्थ शुक्ला को डेट कर रही थी। सिद्धार्थ की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी है वो, लेकिन इनका जब रिश्ता खराब हुआ था या ख़त्म हुआ था तो वो बहुत गंदे तरीके से ख़त्म हुआ था। शिल्पा ने असॉल्ट का इल्ज़ाम लगाया था, कहा था कि मारपीट भी की थी सिद्धार्थ ने और शिल्पा ने सिद्धार्थ के खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट भी की थी। लेकिन ये बात 2012 से पहले की है, तब सिद्धार्थ को इंडस्ट्री में कोई नहीं जानता था और शिल्पा शिंदे पॉपुलर हो चुकी थी। जब सिद्धार्थ bigg boss के घर में थे तब शिल्पा शिंदे ने सिद्धार्थ को लेकर ये सारे खुलासे किए थे और कहा था कि मैं नहीं चाहती कि bigg boss वाले सिद्धार्थ शुक्ला को winner बनाएं, हालांकि winner वही बने। bigg boss के बाद दोनों के रास्ते अलग-अलग हो गए, दोनों अपनी-अपनी ज़िंदगी में बिजी हो गई। इसी बीच सिद्धार्थ के साथ जो कुछ भी दर्दनाक हुआ वो किसी से भी बर्दाश्त नहीं हुआ और कल से ही ये सोचा जा रहा था कि शिल्पा शिंदे क्या कह रही है, शिल्पा ने रिएक्ट नहीं किया क्या, क्योंकि जाहिर सी बात है सिद्धार्थ के और भी रिलेशनशिप्स रहे हैं। रश्मि देसाई और शेफाली जरीवाला, ये दोनों भी सिद्धार्थ की एक्स रह चुकी है। उसके बावजूद ये वहां पर थे, सिद्धार्थ की फैमिली को इन्होंने संभाला था, लेकिन शिल्पा शिंदे चुप रही, कुछ नहीं बोली। अब फाइनली शिल्पा शिंदे बोली है, उन्होंने एक कैंडल की फोटो शेयर की है और लिखा है may his soul rest in peace. बस इतना कहकर उन्होंने ख़त्म कर दिया। ना सिद्धार्थ का नाम लिखा, ना ही सिद्धार्थ की कोई फ़ोटो उन्होंने अपने इंस्टा पर शेयर की है।
और अब इस पोस्ट के लिए शिल्पा शिंदे को ट्रोल किया जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि अब याद आया आपको 24 घंटे बाद। एक और यूजर ने कहा, आपको वहां जाना चाहिए था, सिद्धार्थ की मम्मी को संभालना चाहिए था, उनका हालचाल जाकर देखना चाहिए था। वहीं एक और यूजर ने कहा, एहसान कर दिया ये भी लिखकर। एक यूजर ने कहा, दो दिन बाद, ओ माय गॉड सीरियसली। एक और यूजर ने कहा, उनकी मॉम से मिलने नहीं गई आप, हर कोई गया था, बस आप ही नहीं थी। शिल्पा तुम में इंसानियत नहीं है, तुम बस दूसरों को क्रिटिसाइज ही करती रहो। वहीं एक यूजर है जिसने शिल्पा का पक्ष लिया और कहा, कमेंट में ज्ञान देने वाले लोगों सुन लो, इंसान शौक में भी हो सकता है और शायद इसलिए पोस्ट नहीं किया हो। ज्ञान देने वालों अपना ज्ञान अपने पास रखो। कुछ इस तरीके से फिर शिल्पा के एक फैन ने इन लोगों को जवाब दिया। तो अब शिल्पा शिंदे ने रिएक्ट किया है। शिल्पा सिद्धार्थ के घर पर तो नहीं गई। आपको क्या लगता है, अगर शिल्पा को रिएक्ट करना ही था तो वो टाइम पर करती, जब तक सिद्धार्थ के लास्ट राइट्स नहीं हुए थे तब कर देती, हर किसी ने किया था वो भी कर सकती थी। आपको क्या लगता है, शिल्पा को उनके घर भी जाना चाहिए या इंसान के जाने के बाद भी दुश्मनी को वैसा का वैसा रखना चाहिए? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।